थोड़ा है, थोड़ी की जर्वत है, थोड़ा और स्पेस, थोड़ी और चगे आज की वीडियो में हम छोटी की चन, छोटे घर की जो स्पेस प्राब्लम होती है को सॉल्व करने का प्रियास करेंगी पिछले 3 सालों से मैं आपसे कनेक्टेड हूँ और 50 से अधिक वीडियो मैं इस टॉपिक से रिलेटेड बना चुकी हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जो प्राब्लम मैंने फेस की और कर रही हूँ, वो आपको ना करनी पड़े इसी अच्छी सोच के साथ आपकी प्राब्लम को सॉल्व करने के लिए आज मैं फिर से हाजिर हूँ तो आईए देखते हैं आज का वीडियो हम सभी के घर में सबसे ज़्यादा सामान और सबसे चोटी जग है जो है वो है हमारी किचन तो चलिए यहीं से शुरू करते हैं यहाँ देखिए इस शेल्फ है मैंने सामान इस तरीके से अरेंज करके रखा हुआ है पर यहाँ पर पूरी जगे का यूडिलाइज मैं नहीं कर पा रही हूँ यह देखिए काफी स्पेस बेकार चारा है तो जगे को पूरा यूज करने के लिए मैंने यह पूलाओ ज्रॉर खरीदी है इसकी साइज आप देखे सकते हैं काफी अच्छी है स्लिक और लंबी होने के साथ साथ इसकी कैपसिटी यानि की डीप भी यह सफिशेंट है कैबिनेट के हैंडल पर ही मैंने चकले की नीचे लगाने वाला कपड़ा और चिम्टा रख दिती हूँ डोर की बाहर ही नहीं डोर की अंदर की साइड भी पेपर रोल वगेरा रख कर मैंने जगे का पूरा यूज करने का प्रियास किया है वैसे तो मैंने ये अपनी कबड के लिए खरीदा था पर मुझे लगा कि किचन में इसकी ज़्यादा ज़रत है तो यहां पर यूज कर रही हूँ मिक्सर के नीचे भी मैंने पापड का डिपा रख दिया है एक्चुली पापड हमारे घर में बहुत कम ही यूज आते हैं दो तिन महीनों में कभी कबार में पापड की सबजी बनाती हूँ तो अब देखिए इसी छोटी सी जगे में मैंने एक्स्टा सामान भी याड़ कर दिया और सभी सामान easy to approach भी है पहले मेरी कावड में इतना बड़ा space सिर्फ hangers के लिए ही था लगबग आदी हलमारी ही मैं use ले पा रही थी तो जगे के पूरे utilization के लिए मैंने कारपेंटर दादा को भूला कर extra shelf डलवा लिए उपर के पार्ड में मैंने दो दो वुरन प्लांक लगवा लिए हैं अब देखिए मैं ज़्यादा सामान रख भी पा रही हूँ और सभी सामान प्रॉपरली अरेंज भी हो गया है और easy to approach तो है ही मेरी वाली side भी देखिए उपर वाली road को भी मैंने नहीं छोड़ा है वहाँ पर भी मैंने files, diary लगा कर जगे का पूरा use करने का प्रियास किया है घर छोटा है तो definitely bathroom में भी space कमी है और furniture अभी बना नहीं है फिर भी मैंने अपने हिसाब से जगे का maximum use लेने के लिए पूरा effort डाला है काज के नीचे paste लगा दी है, side में दो red basket एकी kill की मदद से डोरी से बान कर मैं use ले रही हूँ पर नीचे के side, sink के नीचे सामान रखने की कोई जगे मेरे पास नहीं है इस कारण यहाँ पूरी तरीके से सफाई भी नहीं हो पाती है, आप देखी सकते हैं तो यहाँ पर भी मैंने carpenter ज़्यादा से एक shelf और air करवा दी है अब दिखने में ठीक भी लग रहा है और नीचे से cleaning भी मेरी आसान हो गई है गौर कीजिएगा, इंसान की रहन सहन और बात करने की अंदाज से हम उसके किरदार और शक्सियत का काफी कुछ अंदाजा लगा सकते हैं तो जगे कम हो या ज़्यादा, चीजे सस्ती हो या महंगी हमेशा व्यवस्तित रखना ज़्यादा important है किजन में कैसे तैसे जुगार करके मैंने ये जगे बनाई थी, आपके साथ शेर भी की थी, यहाँ पर मैंने जगे का पूरा यूज लेने का maximum प्रयास किया है पर मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ी और जगे यहाँ पर हम बना सकते हैं तो आईए देखते हैं वो कैसे और वो भी जीरो कोस्ट में तो इसके लिए सबसे पहले मैंने सारा सामान हटा लिया है और अब देखिए ट्रे को मैंने as a support यूज किया है और उस पर मैं ये green basket अटका दूँगी अब सभी सामान हम अरेंज कर देंगे और अब देखिए चगे कैसे और निकलाई है किचन का पोचा मैं यूज लेने के बाद में धूप में खिड़की में लगा देती हूँ पर ये यहाँ सामने ठीक नहीं लगता है तो इसे भी मैंने वहाँ से यहाँ डोर पर शिफ्ट कर दिया है आई लेबल के नीचे है तो इतना बुरा भी नहीं लग रहा है और फैला होने के कारण ये सूख भी जाएगा मेरे पूरी घर में आपको space saving ideas मिल जाएंगी जब से मुंबई आई हूँ तब से कम जगे में ज़्यादा समान रखने में specialist हो गई हूँ तो अब आ गए हैं हम बच्चों की रूम में यहाँ देखिए study table के उपर ही मैंने shelf रख दी है उपर file holder curtain road में ही फसा दिया है दोनों side shelf रखने के कारण दोनों बच्चों की किताबों के लिए space table पर ही मैंने create कर दिया है पहले यह दोनों shelf नीचे रखी थी तो जादा जगे घरती थी पर अब जगे भी बन गई और किताबे भी properly arrange हो गई पर बात यहीं खत्म नहीं हुई है प्रिंटर के लिए मेरे पास कोई जगे नहीं है तो यहां देखिए आपरा का डापरा गिली गिली चूप प्रिंटर को मैंने कारबोर से कवर कर दिया है जिससे प्रिंटर पर दूला भी नहीं आता और दूसरा इसी पर डेली काम आने वाले सामान बच्चे रखकर इस जगे का पूरा यूज भी कर लेते हैं आपके घर में जगे वाकई में बहुत कम है तो इस पेस बचाने का सबसे सस्ता और अच्छा उपाई यही है कि आप बैड में इन्वेस्ट ना करके सिर्फ मैट्रस में इन्वेस्ट कीजिए इससे फायदा यह होता है कि मैट्रस को खड़ा कर देने पर खूब सारी जगे हमारे पास निकलाती है यहाँ आप योगा, डांस या अधर एक्टिविटी आसानी से कर सकते हैं सफाय भी प्रॉपरली हो जाती है बैड का खर्चा भी बच गया और सही बताओं तो नीचे सोने में जो मज़ा है वो बैड पर सोने में नहीं आप इस बारे में क्या सोचते हैं मुझे कॉमेंट करके जरूर से बताईएगा और हाँ फोन वगेरा चार्च करने के लिए स्विच वोर्ड के पास ही ऐसे निकनेक आइटम्स में जरूर से इन्वेस्ट कीजिए फोन हमारा इतना मेंगा आता है तो सस्ते डियावाई की चकर में ना फस कर सही चीज का चुनाव कीजिए नहीं तो सस्ता पढ़ जाएगा मेहंगा मैट्रिस को खड़ा करने पर और बिचाने पर दोनों समय बेर्शिट अपनी जगह पर बनी रहे इसके लिए मैं चारों तरफ नॉट लगा देती हूँ जिस सलवर्टे भी नहीं आती और बेर्शिट अपनी जगह पर प्रॉपरली बिची रहती है इस तरीके के कटलरी होल्डर हर दूसरे इंडियन घर में आसानी से मिली जाएंगे मैंने इसे यहाँ पर वाइट पेंट कर दिया था तो चमच वगएरा रखने में तो हम इसका यूज करते ही हैं इसके साथ आप इसमें क्रीम और शेंपू आदी की बॉटल में जो होल्डर लगे विवाते हैं उसका यूज करके इसका एडिशनल यूज भी कर सकते हैं बस इसे इसमें फंसा दीजिए और अब आप इसमें एक्स्टा, स्पिर्चुला, ब्रश आदी भी हैंगर सकते हैं आप चाहें तो इसमें एसुक्स लगा कर इसे मल्टी टास्कर भी बना सकते हैं हैंगर में कभी चूडिया, कभी रबर पैंड, कभी डोरी बहुत सारे आइडियास लगा कर हम इसका वर्टिकल यूज करने की पूरी कोशिश करते हैं पर यहां देखिए अब हैंगर में अल्रेडी होल्डर पना हुआ आता है जिसकी सायता से आप बहुत सारे कपड़े कम जगे में ही रख पाएंगी मैंने इने डी मार्ट से करीदा है, क्वालिटी बहुत यह अच्छी है मैं इने 5 में से 5 की रेटिंग दूँगी छोटे स्पेस के लिए यह बहुत सही आप्शन है